आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि prove that the relation set A से है is given by a comma b और मॉड में a minus b is divisible by two is an equivalence relation, find all elements related to element six. ठीक है, चलो तो देखो हमारा रिलेशन कैसे डिफाइंड है। हमारा रिलेशन डिफाइंड है ए कॉमा बी अगर है तो यहाँ से होगा कि मॉड में ए माइनस में बी ये क्या होगा, is divisible, is divisible by two. ठीक है, ऐसा होगा। ठीक है, चलो तो हम क्या करते हैं ना कि देखो हमारा equivalence relation को पहले प्रूव करना है। तो equivalence relation कोई कब होता है, जब मेरा रिलेशन क्या हो, सबसे पहले क्या हो कि रिफ्लेक्सिव हो। ठीक है, तो रिलेशन मेरा रिफ्लेक्सिव होना चाहिए। दूसरा रिलेशन मेरा सिमेट्रिक होना चाहिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा मेरा सिमेट्रिक हो गया रिलेशन। और तीसरा जो होना चाहिए वो होना चाहिए मेरा रिलेशन ट्रांजिटिव होना चाहिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्रांजिटिव हो गया। ठीक है, चलो तो हम तीनों को एक एक देखते हैं कि मेरा रिलेशन ये जो गिवन है ये रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ट्रांजिटिव है कि नहीं है। ठीक है, और वह हमको होना ही पड़ेगा क्योंकि हमारा equivalence relation दिखाना है। ठीक है, चलो तो देखो हमारे एलिमेंट जो हैं ए के वो क्या क्या है, फाइव सिक्स सेवन एट से नाइन टेन, फाइव सिक्स सेवन एट और नाइन और क्या है टेन है। ठीक है, ये अपने क्या है एलिमेंट है। ठीक है, चलो तो देखो मेरा अगर मैं ए कॉमा बी लेता हूँ तो इसमें रिलेशन होगा मॉड में ए माइनस में बी, ये होना चाहिए is divisible, divisible by two. ठीक है, तो यहाँ से देखो अगर मैं ऑर्डर पेयर बनाता हूँ, ठीक है, ए से ए का अगर मैं कोई रिलेशन बनाता हूँ तो ऑर्डर पेयर ज़्यादा से ज़्यादा क्या आएगा, फाइव से फाइव का, फाइव से सिक्स का, फाइव से सेवन का, ठीक है, और ऐसे चलता जाएगा फाइव से टेन तक का। ठीक है, ये हो जाएगा। इसी तरह से अगर मैं सिक्स का देखूं, सिक्स का सिक्स के साथ, सिक्स का किसके साथ, सिक्स का फाइव के साथ, ठीक है, यहाँ पर फाइव लिख देते हैं, चलो यहाँ पर फाइव और यहाँ पर सिक्स लिख देते हैं, फिर सिक्स का सेवन के साथ, ठीक है, ऐसे चलता रहेगा, फिर सिक्स का टेन के साथ हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से यहाँ भी बढ़ता रहेगा और कहाँ तक जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा नाइन टेन तक है तो टेन का फाइव के साथ, टेन का सिक्स के साथ, ठीक है, और टेन का सेवन के साथ और टेन का टेन के साथ। ठीक है, ये इतना सारा हमारा ऑर्डर पेयर पॉसिबल है। ठीक है, तो ए माइनस में b is divisible by two है अगर मेरा।
ठीक है, तो अगर मैं सबसे पहले रिफ्लेक्सिव की बात करूँ, ठीक है, रिफ्लेक्सिव की बात करूँ तो रिफ्लेक्सिव होता क्या है, जिसमें अगर मेरा ए कॉमा ए ये बिलोंग टू रियल रिलेशन आ गया तो हम बोलेंगे कि रिफ्लेक्सिव है। मतलब से एलिमेंट का उसी एलिमेंट के साथ अगर मेरा रिलेशन सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे रिफ्लेक्सिव। तो हमारे यहाँ पर क्या गिवन है कि मॉड में ए माइनस में बी, अगर मेरा ए बी रिलेशन में है तो मॉड में ए माइनस बी ये क्या होना चाहिए, is divisible, is divisible by two होना चाहिए। तो ए कॉमा ए अगर हम करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, ए माइनस में ए ये आ जाएगा जीरो, तो zero is divisible by two, हाँ सही है, इसका मतलब अपना रिफ्लेक्सिव है, ठीक है, अपना गिवन रिलेशन रिफ्लेक्सिव है। चलो अब सेकंड का देख लेते हैं। सेकंड क्या होना चाहिए मेरा, रिफ्लेक्सिव के साथ साथ सिमेट्रिक होना चाहिए, ठीक है, तो सिमेट्रिक भी देख लेते हैं। तो देखो सिमेट्रिक के लिए कंडीशन ये होती है कि अगर मेरा ए और बी ये क्या है, रिलेशन में है, ठीक है, तो ये इम्प्लाई करना चाहिए कि बी और ए भी क्या है, रिलेशन में है, ठीक है। तो इसका मतलब कि ए और बी में जो रिलेशन है ना, वही रिलेशन बी और ए में भी होना चाहिए, तो उसको हम बोलते हैं सिमेट्रिक, ठीक है। तो चलो ए और बी अगर मेरा क्या है, रिलेशन में है, इसका मतलब ये होता है कि मॉड में ए माइनस में बी ये क्या होगा, इज डिविजिबल बाई टू होगा, ठीक है। तो अगर मैं बी माइनस बी और कॉमा ए करता हूँ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी माइनस में ए हो जाएगा। तो ए माइनस बी कहो या बी माइनस में ए का मॉड कहो, ये तो ऑलवेज डिविजिबल बाई टू ही तो होगा। अगर ये सही है तो ये भी सही होगा, है कि नहीं। तो मतलब ये भी क्या हो जाएगा, रिलेशन में आएगा। तो ऐसा हमने दिखा दिया, तो इसका मतलब हमारा गिवन रिलेशन सिमेट्रिक भी है। थर्ड वाले देख लेते हैं। थर्ड वाला क्या है मेरा, ट्रांजिटिव है, ठीक है। तो ट्रांजिटिव रिलेशन कब होता है, जब मेरा ए और बी में रिलेशन है, ठीक है, और वही रिलेशन अगर मेरा बी और सी में है, ठीक है, तो अगर हमने ये दिखा दिया, ये दोनों का रिलेशन हमने दिखा दिया कि ए और सी में भी सेम रिलेशन है, ठीक है, तो वो रिलेशन ट्रांजिटिव कहलाएगी, ठीक है। तो देखो ए और बी अगर रिलेटेड हैं, इसका मतलब कि मॉड में ए माइनस में बी ये क्या होगा, इज डिविजिबल बाई टू होगा, ठीक है। और बी और सी अगर क्या है, रिलेशन में है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है कि बी माइनस में सी का मॉड इज डिविजिबल बाई कितना होगा, टू होगा, ठीक है। चलो अब मुझे दिखानी है ए और सी में रिलेशन सेम होना चाहिए, मतलब कि ए माइनस में C is divisible by two दिखाना है हमको, ऐसा दिखाना है, ठीक है। तो देखो हम इस ए माइनस में सी को कुछ इस तरह से देखो, ए मॉड में ए माइनस में बी इज़ ये divisible बाई टू है तो इसको हम लिख सकते हैं क्या? टू के के इक्वल, ठीक है। और इसी तरह से b माइनस में c का मॉड अगर मेरा टू से divisible है तो इसको हम लिख सकते हैं चलो टू आर के इक्वल, ठीक है, तो divisible बाई होगा। चलो तो यहाँ से हमारा ये हो सकता है कि भाई a माइनस में b is equal to plus minus में टू के होगा, ठीक है, मॉड हटा देंगे तो। और यहाँ पर b माइनस में c क्या होगा, प्लस माइनस में टू आर होगा, ठीक है। चलो तो अब देखो यहाँ पर अगर मैं a मॉड में a माइनस में c करता हूँ, ठीक है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से मॉड हटा दूंगा तो ज़्यादा से ज़्यादा a प्लस माइनस में a माइनस में c आएगा, ठीक है। तो देखो a माइनस में c को हम कैसे लिख सकते हैं, इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो देखो ये b माइनस बी तो चला जाएगा, तो a माइनस सी ही बचेगा, तो मतलब इन दोनों को ऐड कर देना है, तो प्लस माइनस में टू के और प्लस माइनस में कितना टू आर हो जाएगा, ठीक है, यही आएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये देखो प्लस माइनस में टू आर अगर मैं कॉमन कर लूँगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा टू के और प्लस में कितना टू आर, टू को भी कॉमन कर लेते हैं तो ये हो जाएगा प्लस माइनस में टू टाइम्स ऑफ के प्लस में आर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी देखो ये अगर इस फॉर्म में हो गया है, इसका मतलब ये भी तो देखो divisible बाई टू है, है कि नहीं, टू एक फैक्टर आ गया, तो ये भी क्या होगा divisible बाई टू होगा, तो ये भी divisible बाई टू हो गया, मतलब ये रिलेशन में है, हमने दिखा दिया, इसका मतलब कि हमारा गिवन रिलेशन ट्रांजिटिव ही है, ठीक है। तो हमारा अगर रिलेशन ये तीनों तीनों है तो हमारा रिलेशन क्या हो गया, equivalence relation हो गया है, ठीक है, equivalence relation हो गया है, ठीक है। अब हमको निकालना है क्या, हमने शो कर दिया है, find all element related to element six, ठीक है। तो सिक्स से जितने भी एलिमेंट हैं वो हमको दिखानी है। चलो सिक्स से रिलेटेड जितने भी एलिमेंट है वो हम देखते हैं। तो देखो यहाँ पर ये सारे हमने लिखा हुआ है, इतने सारे ऑर्डर पेयर पॉसिबल हो सकते थे। तो देखो हमारा क्या होना चाहिए, रिलेशन सेटिस्फाइड होना चाहिए, इसका मतलब कि ए सिक्स माइनस में बी, ठीक है, सिक्स माइनस में बी, ये इसका मॉड ये क्या होना चाहिए, टू से divisible होना चाहिए, ठीक है। चलो तो देखो सिक्स माइनस में फाइव करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, divisible बाई टू नहीं, सिक्स माइनस सिक्स जीरो हो जाएगा, divisible बाई टू हाँ, तो ये हो जाएगा अपना। सिक्स माइनस सेवन वन आएगा नहीं, सिक्स माइनस में एट टू आएगा हाँ, ठीक है, और सिक्स माइनस में सिक्स माइनस में एट, ठीक है, ये आएगा। और फिर देखो सिक्स माइनस में नाइन माइनस में थ्री आएगा और उसका मॉड ले लेंगे तो थ्री आएगा, तो वो नहीं होगा, ठीक है। और सिक्स और टेन यहाँ देखो करेंगे तो माइनस में फोर आएगा, उसका मॉड ले लेंगे फोर आएगा, divisible बाई टू, ठीक है, तो ये भी होगा, ठीक है। तो सिक्स से कौन कौन सा रिलेशन हुआ, ये हुआ और ये हुआ और ये हुआ, ठीक है। अगर उल्टा देखना है ना तो देखो इसका उल्टा कर देंगे तो भी देखो रिलेशन सेम ही आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा सेवन सिक्स हो जाएगा, इसकी जगह उल्टा कर देते हैं एट सिक्स हो जाएगा, ठीक है, इसकी जगह क्या हो जाएगा टेन और सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे सारे एलिमेंट जो रिलेटेड टू सिक्स हैं वो कितने हो गए हैं, एक तीन इधर तीन इधर हो गए हैं, ठीक है। तो वही हमको लिखना है। चलो तो सिक्स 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 एट मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, सिक्स सिक्स हो जाएगा, सिक्स एट हो जाएगा, सिक्स क्या हो गया, टेन हो गया, ठीक है। तो इसका मैं उल्टा लिख देता हूँ, इसका उल्टा, तो ये एट सिक्स हो जाएगा, ठीक है, और फिर टेन और सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यही होगा हमारा क्या आंसर, ठीक है। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।